नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त रत्नेश और आप देख रहे हैं Biharplus. भोजपुरी इंडस्ट्री की जानी पहचानी अभिनेत्री akshara singh एक बार फिर से सुर्खियों में आ गई हैं। दरअसल इस बार अक्षरा अपने किसी गाना या डांस नहीं बल्कि कुछ और वजह से सुर्खियों में। दरअसल अक्षरा पर धोखाधड़ी का गंभीर आरोप लगे हैं, जिससे उनको जेल भी जानी पड़ सकती है। अब आप सोच रहे होंगे कि ऐसा कौन सा मामला है जिससे अक्षरा जेल जा सकती है, तो बिना देर किए चलिए हम आपको बताते हैं क्या है पूरा मामला। दरअसल akshara singh पर एक शाम शहीदों के नाम कार्यक्रम पर लाखों की धोखाधड़ी का आरोप लगाया गया है। खगड़िया के चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट ने इस मामले में अभिनेत्री को नोटिस जारी किया था। सूत्रों की माने तो akshara singh 7 फरवरी को खगड़िया की अदालत में पेश हो सकती हैं। akshara singh के साथ ही साथ बेगूसराय के टिंकू जिया, खगड़िया के ऋषि कुमार भी अदालत में पेश हो सकते हैं। जेएनके स्टेडियम में 8 जुलाई 2018 को एक शाम शहीदों के नाम कार्यक्रम में akshara singh के नाम पर लाखों के टिकट बेचे गए थे और फिर जब akshara singh नहीं आई तो दर्शकों ने जमकर उत्पात मचाया और जिसमें 10 लाख से अधिक की संपत्ति में आग लगा दी। इस मामले में पुलिस ने कई पर मामले भी दर्ज किए हैं। akshara singh ने कार्यक्रम के 2 दिन पहले ही एक वीडियो वायरल किया था और खगड़िया के लोगों से कार्यक्रम में ज्यादा से ज्यादा मात्रा में आने की अपील की थी, लेकिन akshara singh इस कार्यक्रम में नहीं पहुंची। जब akshara singh नहीं आई तो गुस्साई भीड़ ने जमकर उत्पात मचाया, जिसमें सनहौली के आरके साउंड के लाखों रुपए का साउंड और सामान को लूट लिया गया। इतना ही नहीं, मानसी के टेंट के मालिक शुभम कुमार को भी लाखों का भारी नुकसान हुआ। शुभम ने अदालत में akshara singh और उनके साथियों पर फर्जीवाड़े का मामला दर्ज कराया। वहीं दूसरी ओर अदालत ने संज्ञान लेकर नोटिस जारी की, जिसमें तारीख 7 फरवरी को डाला। इतना ही नहीं, नोटिस नहीं मानने पर आरोपियों पर वारंट भी जारी हो सकता है। वहीं अपने मामले में akshara singh ने सफाई देते हुए कहा कि आयोजकों ने उन्हें ठग लिया, साथ ही कार्यक्रम करने के लिए उनके लिए कोई व्यवस्था नहीं की गई थी, जिसके कारण वो कार्यक्रम में शामिल नहीं हो पाए। बहरहाल अब आगे देखना होगा कि 7 फरवरी को अदालत का फैसला आने के बाद क्या कार्रवाई होता है। तब तक के लिए आप देखते रहिए Biharplus और Biharplus के Facebook पेज को लाइक कीजिए और यूट्यूब को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। धन्यवाद।